hello student, हम लोग आज के वीडियो में Biology के very most important question discuss करेंगे Nursing paramedical Pharmacy entrance exam तो 2020 के लिए। तो आप लास्ट तक वीडियो देखिएगा, सभी क्वेश्चन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। जिस स्टूडेंट को Nursing paramedical Pharmacy के डिप्लोमा एंड डिग्री कोर्स करना चाहें तो वो अभी नर्स कहाँ से cpnet entrance exam upums saifai Etawah के थ्रू निकलती है, सीपी नेट के नाम से। अभी फॉर्म निकला नहीं है, जैसे ही निकलेगा आप लोग को वीडियो के माध्यम से सूचित किया जाएगा। तो आप लोग चैनल पे बने रहिए और अपने स्टूडेंट को शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइबर नंबर ज़रूर इंक्रीज करें। entrance exam 2020 cpnet के पहले आप लोग 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट जल्दी से करें। तो स्टूडेंट ये सभी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो next year question, previous year question ये है जो पहले एग्जाम में आ चुके हैं और नेक्स्ट ईयर 2020 में आने के 100% चांस हैं। जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा हम उसको मार्क करेंगे, बता देंगे। तो आप लोग उसको बार-बार वीडियो 2-3 बार देखिए, उसको याद करिए या फिर नोट डाउन करिए, दोनों काम करिए। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 151 क्वेश्चन नंबर डिस्कस करते हैं। कह रहा है ficus is an example of which kind of inflorescence. जो फाइकस किस प्रकार के पुष्पक्रम का उदाहरण है। तो इसमें इन्फ्लोरेसेंस दिया गया है, स्पाइक, रेसिम, साइथियम और हाइपंथोडियम। तो कह रहा है फीकस जो एग्जाम्पल होता है वो किसका होता है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ सही करेंगे। हाइपंथोडियम का जो एग्जाम्पल होता है फीकस होता है। अगर साइथियम इन्फ्लोरेसेंस का एग्जाम्पल पूछता है तो आप ये भी नोट कर लीजिए, U P H O R U four बिया, B I A you four बिया याद कर लीजिए। और एक याद कर लीजिए poinsettia, P O I N S E double T I A, poinsettia. ये दो एग्जाम्पल आप नोट डाउन कर लीजिए, कौन से साइथियम इन्फ्लोरेसेंस अगर पूछता, बट यहाँ पूछता है फीकस कौन किस प्लांट में आते हैं, तो हाइपंथोडियम इन्फ्लोरेसेंस में क्या आता है, फीकस प्लांट आता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, fourth option. Next question number कह रहा है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा भी गया है। कह रहा है bicarpellary gynoecium and oblique ovary occurs in. कह रहा है द्विअंडपी जयांग एवं तिरछा अंडाशय पाया जाता है किसमें, मस्टर्ड में, बी ऑप्शन ब्रिंजल में, थर्ड ऑप्शन व्हीट में और फोर्थ ऑप्शन जो दिया गया ओनियन मीन्स प्याज में। तो bicarpellary gynoecium and oblique ovary जो पाया जाता है ये ब्रिंजल में पाया जाता है, फैमिली सोलेनेसी। एनसीईआरटी में फर्स्ट एंड अलेवेंथ एनसीईआरटी जो दिया गया है इसमें कितनी फैमिली दी गई है, फोर्थ फैमिली दी गई है। उसका आप लोग एकदम एकदम रीड कर लीजिए, चारों फैमिली एकदम क्लियर कर लीजिए, वहाँ से दो क्वेश्चन आने ही हैं। तो फैमिली सेकंड जो दिया गया सोलेनेसी, वहाँ का ब्रिंजल ऑप्शन सही हो जाएगा, बैगन होता है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 153 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार पूछा जाता है। कहता है फोटो रिस्पायरेशन टेक्स प्लेस, प्रकाश श्वसन किसमें होता है? First option mitochondria, B option glyoxysome, D third option peroxisome, fourth option Golgi body. तो प्रकाश श्वसन किसमें होता है? तो पराक्सीसोम्स, ऑप्शन नंबर थर्ड ही करेक्ट करेंगे। पराक्सीसोम्स में क्या होती है? Photo respiration. Next question number, important question number है, यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं। कहता है the first C O two acceptor in C four plant. C four plant में पहला सी ओ टू एक्सेप्टर कौन होता है? तो ये सी फोर पौधों में सी ओ टू का प्रथम स्वीकारता कौन होता है? तो इसमें अगर सी थ्री पूछता तो पी जी ए हो जाता, सी थ्री प्लांट के लिए first C O two acceptor, बस यहाँ बट यहाँ सी फोर प्लांट के लिए पूछता है तो पेप हो जाता है, फास्फो इनाल पायरुवेट। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। आप लोग ये भी नोट डाउन कर लीजिए कि सी थ्री प्लांट के लिए क्या होती है, C three P G A phosphoglyceraldehyde होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है the hormone present in the liquid endosperm coconut. Important question है, हर बार पूछा भी जाता है। कहता है एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि कोकोनट में क्या खाया जाता है, तो उसका खाने वाला भाग जो होता है वो इंडोस्पर्म होता है, और इसका इंडोस्पर्म कोकोनट में क्या प्रेजेंट होता है, तो उसमें एक हार्मोन होता है जो प्लांट के क्या एपिकल डोमिनेंस को इंक्रीज करने में सहायता करता है, वो हार्मोन होती है साइटोकाइनिन। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ सही हो जाएगा। इथाइलिन दिया गया, जिब्रेलिन और auxin, but cytokinin option number fourth सही हो जाएगा। नारियल के तरल भ्रूणपोष में पाए जाने वाला हार्मोन साइटोकाइनिन होता है। Next question number, important question number ये भी है 156। कह रहा है मालिक्यूलर सीजर्स, सीजर्स मीन्स क्या होती है? कैंची होती है, यूज इन जेनेटिक इंजीनियरिंग में। कह रहा है अनुवांशिक अभियांत्रिकी में प्रयुक्त होने वाला आणविक कैंची क्या है? तो कैंची क्या होती है? आर ई, याद कर लीजिए ट्रिक है, आर जो हम लोग लकड़ी काटते हैं, R E means restriction endonuclease. तो ऑप्शन नंबर थर्ड ही सही हो जाएगा। इसमें पॉलीमरेज दे रहा है, इसमें लाइगेज, लाइगेज तो चिपकाने वाला होता है, हेलिकेज काटने वाला होता है, ये बॉन्ड ब्रेक करता है, restriction endonuclease option number third सही हो जाएगा। 157 नंबर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है इन इंडिया में tropical rain forest are found in कहाँ पे पाया जाता है? तो 157 नंबर का क्वेश्चन आंसर सेकंड हो जाएगा, अंडमान में। तो अंडमान में भारत में उसका उष्णकटिबंधीय वन कहाँ पाए जाते हैं? ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, Andaman. Next question number, the major source of methane in India, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत में मीथेन का मुख्य स्रोत कहाँ पे है? राइस फील्ड होता है, व्हीट एंड फील्ड होता है, शुगर केन होता है या फ्रूट आर्कर्ड्स होता है, फलों के बगीचे होते हैं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, धान के खेत जो होते हैं भारत में मीथेन का मुख्य स्रोत होता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इंपॉर्टेंट है, opium is obtained from, opium जो होता है अफीम प्राप्त कहाँ से किया जाता है? ड्राइड लीफ सूखी पत्तियों से या रूट से जड़ों से या लेटेक्स फ्रॉम अनराइप्ड। ये देख लिए अनराइप, राइप मीन्स पकना होता है, अनराइप मीन्स बिना पके हुए, और लेटेक्स फ्रॉम राइप फ्रूट, फल पके फलों के छीर से। तो ऑप्शन नंबर थर्ड सही हो जाएगा, अनराइप फ्रूट से, बिना पके फलों के छीर से ये प्राप्त होता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आप लोग करेक्ट करिए। Next question number, sunhemp is obtained from. Sunhemp means क्या होता है? सनई प्राप्त की जाती है। सनई हम लोग के इधर लपटुआ भी इसकी इसी को कहते हैं। तो ये प्राप्त की जाती है किससे? क्रेटोलेरिया जुन्सिया से, या कैनाबिस सटाइवा, या मूसा टेक्सटाइलिस से, या को, कोकस न्यूसीफेरा से। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, क्रो, क्रोटोलेरिया जुन्सिया से। तो ऑप्शन नंबर हम लोग फर्स्ट सही करेंगे, सनहेम्प प्राप्त होता है क्रोटोलेरिया जुन्सिया से। Next question number important question है, बायो बायोमालिक्यूल्स से क्वेश्चन ये दिया गया है। तो कह रहा है amino acids are, amino acids क्या होते हैं? निगेटिवली चार्ज होता है या पॉजिटिवली चार्ज, या ज्यूटर्स आयन होते हैं या कैटायन होते हैं। तो अमीनो एसिड क्या होते हैं? उसमें निगेटिवली चार्ज भी प्रेजेंट होता है और पॉजिटिवली चार्ज भी प्रेजेंट होता है। तो ये क्या हो जाते हैं? ये ज्यूटर्स आयन शो करते हैं, जिसमें पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज दोनों होते हैं और ज्यूटर आयन शो करते हैं। तो अमीनो एसिड, अमीनो एसिड अम्ल जो होते हैं वो होते हैं ज्यूटर्स आयन। तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पूछा भी गया, कहता है कि इन फर्न्स में दी जाइलम इज, जो फर्न टेरिडोफाइटा में फर्न प्लांट होते हैं उसका जो जाइलम होता है वो कैसा होता है? फर्न्स में जाइलम होता है कैसा? एग्जार्स होता है, मीजार्स होता है, या एंडार्च, या फोर्थ ऑप्शन पॉलीआर्च। तो फर्न की जो जाइलम होती है वो मीजार्च होती है, बोथ वाली होती है, जिसका ऑप्शन नंबर कौन सा, सेकंड हम लोग ऑप्शन सही करेंगे। मीजार्स मतलब क्या होता है? इसके जाइलम, फर्न के जाइलम में protoxylem and metaxylem, protoxylem P R O T O X Y L E M, protoxylem and M E T A meta X Y L E M, metaxylem दोनों क्या होते हैं? मिक्स्ड होते हैं एक दूसरे में, इसीलिए फर्न्स के जाइलम को मीजार्स कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड ही करेक्ट हो जाएगा। Next question number important question number है, कह रहा है lycopodium is commonly known as. Lycopodium क्या होता है? ये भी एक फर्न होता है। कह रहा है लाइकोपोडियम को क्या कहते हैं, सामान्यतः जाना जाता है किस नाम से? फर्स्ट ऑप्शन हॉर्स टेल दे रहा है, B option club moss, third option quillwort और फोर्थ दे रहा है स्टोन वार्ट। तो ऑप्शन नंबर सेकंड ही सही हो जाएगा। लाइकोपोडियम को क्लब मास कहते हैं। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? लाइकोपोडियम ब्रायोफाइटा का मेंबर है, टेरिडोफाइटा का मेंबर नहीं है, तो क्लब मास कहते हैं, जिसका ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। Next question number 164, pollination in Cycas take place through. कह रहा है जो साइकस में परागकण होता है वो किसके द्वारा आता है? साइकस जो होता है जिम्नोस्पर्म का मेंबर होता है, तो इसमें कह रहा है कि पॉलिनेशन आंट चींटियों द्वारा होता है, वाटर पानी द्वारा, बैट चमगादड़ द्वारा, या फोर्थ ऑप्शन एयर हवा द्वारा। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, एयर के हवा के द्वारा पॉलिनेशन होता है साइकस प्लांट में। Next question number 165, during meiosis crossing over takes place. कह रहा है कि अर्धसूत्री विभाजन के समय क्रॉसिंग ओवर होता है, तो अर्धसूत्री विभाजन में प्रोफेज फर्स्ट और प्रोफेज सेकंड होती है। तो प्रोफेज जो फर्स्ट की फाइव सब स्टेज होती हैं, लता जरा पानी दे दो, यहाँ डिप्लोटीन है, ये डाइकाइनेसिस है, तो डाइकाइनेसिस हो गया। तो जो कह रहा है क्रॉसिंग ओवर किस फेज में होती है, तो प्रोफेज फर्स्ट के पैकेटीन में क्रॉसिंग ओवर होती है। तो ऑप्शन नंबर हम लोग कौन सी थर्ड ऑप्शन सही करेंगे। ये भी क्वेश्चन पूछता है स्नेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स कहाँ पे बनता है, तो वहाँ ये जाइगोटीन स्टेज में बनती है, बट यहाँ क्रॉसिंग ओवर तो थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। Next question number important question number है, कह रहा है primary precursors of amino acid is. Amino acid का प्राथमिक अग्रामी कौन कौन है इसमें, तो इसमें ये क्वेश्चन थोड़ा सा क्या टफ कर दिया है, क्योंकि यहाँ मिथियोनिन दे दिया है और ट्रिप्टोफान, जो कि दोनों amino acid indole acetic acid I A A दिया गया है। इसका फुल फॉर्म होता है I N D O L E indole A C E T I C acetic A C I D acidic, indole acetic acid होता है। इसका प्रिकार्सर्स ट्रिप्टोफान एंड मिथियोनिन दोनों होता है, बट एक ऑप्शन अगर लगाना है तो आप ट्रिप्टोफान फर्स्ट ऑप्शन नंबर सही करेंगे, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ट्रिप्टोफान सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है लिंक होती है between glycolysis and Krebs cycle. Glycolysis एवं क्रेब्स चक्र के बीच कौन सी कड़ी है, तो सिट्रिक एसिड होती है, B option succinic acid, third option acetyl coenzyme है, फोर्थ ऑप्शन फ्यूमेरिक एसिड। यह क्वेश्चन 2017 में cpnet entrance exam में पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर आप थर्ड करेक्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है double standard RNA present in. वैसे तो वायरस में सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए प्रेजेंट होता है, बट यहाँ पे कह रहा है डबल स्टैंडर्ड आरएनए कौन से वायरस में होगा, रियो वायरस या माइटोकॉन्ड्रिया में डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है, या बैक्टीरिया में या क्लोरोप्लास्ट में। तो रियो वायरस है जिसमें डबल स्टैंडर्ड आरएनए प्रेजेंट होती है। डबल स्टैंडर्ड आरएनए कहाँ पे प्रेजेंट होती है, रियो वायरस में। Next question number important question number है, कह रहा है पॉली एम्ब्रियोनी इज फाउंड इन। ये क्वेश्चन आप कहाँ से सही कर सकते हैं, ये क्वेश्चन आप थिंकिंग से सही कर सकते हैं। अगर आपको पॉली एम्ब्रियोनी का मीन्स पता है, पॉली क्या होता है, पॉली मीन्स मेनी होता है, बहुत अधिक, और एम्ब्रियोनी मीन्स एम्ब्रियो, अधिक एम्ब्रियो का पाया जाना किसमें, ये इसका पॉली एम्ब्रियोनी का क्या डिफिनीशन होता है। ऐसे स्पीसीज जिसमें ईच ओव्यूल ओ भी U L E each ovule, प्रत्येक ओव्यूल में क्या होना चाहिए? कंटेन्स मेनी एम्ब्रियो, मतलब मीन्स अधिक से ज़्यादा एम्ब्रियो का होना मेनी एम्ब्रियो कहलाता है। तो मेनी एम्ब्रियो का पाया जाना क्या कहलाता है? पॉलीएम्ब्रियोनी। एक ओव्यूल में मेनी एम्ब्रियो कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं वन सीड, वन सीड, क्योंकि ओव्यूल से ही सीड बनता है तो वन सीड मेनी एम्ब्रियो ये भी बोल सकते हैं। Many E M B R Y O, many embryo का पॉलीएम्ब्रियोनो, पॉलीएम्ब्रियोनी कहते हैं। तो पॉलीएम्ब्रियोनी का एग्जाम्पल दिया गया, फर्स्ट ऑप्शन सिट्रस दे रहा है, बी ऑप्शन लीची, थर्ड ऑप्शन कोकोनट नारियल और फोर्थ ऑप्शन टोमेटो टमाटर। तो जो फर्स्ट ऑप्शन नींबू ही सही हो जाएगा, सिट्रस ऑप्शन सही हो जाएगा। बट आप लोग एक एग्जाम्पल और याद कर लीजिए, सिट्रस एंड मैंगो भी होता है, M A N G O, mango means आम, आम में भी पॉलीएम्ब्रियोनी शो होती है। तो ये भी आप, ये भी आप एग्जाम्पल, दो एग्जाम्पल रट लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है न्यूमेटोफोर्स are found in, pneumatophores जो होते हैं कहाँ पे पाई जाती है? तो ये दलदली एरिया में पाई जाती है। निमेटोफोर्स क्या होते हैं? निमेटोफोर्स जो होते हैं प्लांट होते हैं, वो उनके रूट दलदली उससे ऊपर आए रहते हैं, हवा, हवा में ज़मीन से ऊपर, और वो रूट के द्वारा रिस्पायरेशन करते हैं, उनको निमेटोफोर्स प्लांट कहते हैं। तो निमेटोफोर्स कहाँ पाई जाती हैं? मैंग्रोव्स में या नागफनी में या लाइकेंस में या ब्रायोफाइट्स में। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही मैंग्रोव्स प्लांट में निमेटोफोर्स मिलते हैं, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा। 171 क्वेश्चन नंबर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है coconut milk used in, coconut milk जो होती है नारियल का जूस प्रयुक्त किसमें होता है? डेयरी इंडस्ट्री में या कॉस्मेटिक प्रोडक्शन में या fermentation, fourth option tissue culture. तो कोकोनट मिल्क में साइटोकाइनिन हार्मोन पाई जाती है जो एपिकल डोमिनेंस प्लांट में हेल्प करती है। तो साइटोकाइनिन हार्मोन की वजह से टिश्यू कल्चर में ये कोकोनट मिल्क यूज होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ ही करेक्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है 172 R Q respiratory quotient of fatty substance is generally, जो फैटी सब्सटेंस का आर क्यू रिस्पायरेटरी क्यूसेंट हम लोग को बताना है, वसीय पदार्थों का आर क्यू सामान्यतः कितना होता है? First option less than one, second one कह रहा है, थर्ड ऑप्शन एक से अधिक मोर देन वन, या फोर्थ ऑप्शन टेन मीन्स दस। तो ये आर क्यू जो फैटी एसिड क्या होता है फैट का, तो वो जीरो पॉइंट सेवन होता है, तो लेस देन वन ही होता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट करिए। बस एक और देख लेते हैं हम लोग कौन किसका कितना होता है, इसका फार्मूला, फार्मूला भी आर क्यू का पूछा भी गया है।
ये देख लीजिए रिस्पायरेटरी क्वेश्चन का फार्मूला भी पूछा गया है। रिस्पायरेटरी क्वेश्चन का ये फार्मूला होता है, आप लोग ये नोट डाउन कर लीजिए। Respiratory quotient is equal to C O two produce upon oxygen consume. अब आप कैसे याद करेंगे, सी ओ टू प्रोड्यूस को ऊपर रखा जाएगा तो ऊपर ऐसे याद कर लीजिए, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट जो होती है वो कार्बन डाइऑक्साइड हम लोग के शरीर में होती है, तो एक्सक्रीटरी जो बेकार प्रोडक्ट होता है हम लोग उसको बहुत जल्दी निकालने के फर्स्ट पहले निकालने की कोशिश करते हैं। तो सी ओ टू को ऊपर रखिए और ऑक्सीजन कंज्यूम जो हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं उसको नीचे रखिए। तो ये फार्मूला हो गया। और कार्बोहाइड्रेट का आर क्यू क्यूसेंट वन होता है, फैट का जीरो पॉइंट सेवन होता है और प्रोटीन का जीरो पॉइंट एट से आप जीरो पॉइंट नाइन याद करिए। कभी-कभी जीरो पॉइंट नाइन ऑप्शन देता है, कभी जीरो पॉइंट एट। अगर दोनों ऑप्शन में देता है तो जीरो पॉइंट नाइन सही हो जाएगा, अगर बोथ देता है तो आप बोथ लगाइए। तो ये आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, आर क्यू रिस्पायरेटरी क्यूसेंट की वैल्यू है। स्टूडेंट 174 क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है perisperm in seed develop from, बीजों में परिभ्रूण पोष बनता है, किससे बनता है? स्टूडेंट आप लोग को अगर कोई किसी भी स्टूडेंट की सिस्टर मान लीजिए किसी रिलेशन में कोई लड़की अगर Bsc nursing G N M A N M करनी चाहती है तो वो U P M S saifai C P net के थ्रू फॉर्म अप्लाई करके वो गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले सकती है। वो Bsc nursing हो या उसके Nursing के डिप्लोमा कोर्स जी एन एम या ए एन एम हो। तो जिस स्टूडेंट के सिस्टर हो या कोई रिलेटिव में हो तो करना चाहता तो आप अभी फॉर्म आएगा तो सूचित किया जाएगा, फॉर्म आप डलवा सकते हैं। और physics chemistry biology के क्वेश्चन मेरे चैनल पे आप लोग कर सकते हैं और आप सिलेक्शन भी ले सकते हैं। तो आप लोग अगर और भी कोई क्वेरी हो आपका तो डिस्क्रिप्शन नंबर में मेरा WhatsApp number है, आप लोग प्लीज़ कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 174 कह रहा है पेरीस्पर्म सीड जो होता है डेवलप होता है, बनता है किससे, कैसे बनता है? फ्यूनिकल से, न्यूक्लियस सेल से, या थर्ड ऑप्शन हाइलम से, या फोर्थ ऑप्शन ओवरी वाल से। तो पेरीस्पर्म ये न्यूट्रिटिव सेल होती है, न्यूट्रिटिव टिश्यू होती है। देख लीजिए इसका हम एक्सप्लेनेशन आप लोग को दिखा दे रहे हैं। ये कह रही है क्वेश्चन, अभी हम लोग एकदम क्लियर कर लेंगे। देख लीजिए perisperm is the nutritive tissue होती है जो कि चारों ओर सराउंड किए रहती है। Embryo inserted seed and developing from the nucellus. ये कहाँ से, कहाँ से ये डेवलप होती है? जो पेरीस्पर्म न्यूट्रिटिव टिश्यू होती है न्यूसिलस सेल से होती है, ऑफ the ovule से। After double fertilization, double fertilization के बाद द रिमेनेंट ऑफ न्यूसिलस, जो न्यूसिलस सेल्स बच जाती हैं ऑफ the ovule में इन द मैच्योर सीड के समय, उसी को क्या कहते हैं? पेरीस्पर्म कहते हैं। जब मैच्योर सीड होता है तो जो न्यूसिलस बच जाती है उसी को पेरीस्पर्म कहते हैं और न्यूसिलस से ही पेरीस्पर्म बनती है। तो ये उसका कॉन्सेप्ट था, आप लोग उसको देख लीजिए।
तो perisperm in seed develop from कहाँ से? न्यूसेलस सेल से। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इस सही करिए। 175 नंबर क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो स्टूडेंट ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे, आप लोग लास्ट तक देखिए और अगर समझ में नहीं आएगा तो आप दो तीन बार ये वीडियो चला के देखिए, कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। तो स्टूडेंट कंप्लीट वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद। Thank you.